आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ घर को साप सुत्रा कैसे रखें वो भी बहुत कम समय में ये वीडियो आपके बहुत कम आएंगे इसलिए वीडियो के अंग तक बने रहें आप सभी को बर्तन धोते समय इस तरह के दिकते तो आते ही होंगे लेकिन अब एक निम्भू से इसे बहुत आसान तरीके से साफ करें दाग लगे बर्तन को गरम करें आप निम्भू को इधर उधर चलाएं उसके बाद देखिये कमाल सीसे में भी इस तरह के प्रॉब्लम तो आते ही होंगे लेकिन अब अपने सीसे को चमका के रखें करना क्या है आपको थोड़ा सा तूत पेश्ट लेना है और साफ करने का पॉडर दोनों को मिक्स कीजिए उसके बाद मिरर को साफ कीजिए ये जानकारी अपने दोस्तों को भी सेयर कर दिजिए कामों को असान कर देने वाला जुगार जो आपके बहुत काम आएंगे क्या आपसे भी आटा चालते समय इस तरह के दिकते होते हैं तो आप घबरानी की कोई बात नहीं आप ग्लास में आटे को लेकर चाल सकते हैं जिससे आटा बाहर नहीं गिरेगा जब आप सोस लेते हैं तो आपके भी इस तरह के हाथ में लग जाते हैं तो आप काटा के चमच से इस तरह के सोस निकालें हाथ में नहीं लगेगा आज मेरा मा बहुत खूस हो गई क्योंकि मैं अपने मम्मी के काम असान कर दिया मेरे मम्मी को प्याज काटने अच्छा से नहीं आता था तो मैंने बताया प्याज को सबसे पहले उपर से पकड़िए उसके बाद चारो तरफ कुछ इस तरीके से काटिए उसके बाद जब आप काटोगे तो बहुत अच्छे से कद्दुकस होगा पत्यकोवी काटने का भी एक आसान तरीका है आप एक पत्यकोवी लिजिए और उसके उपर कुछ इस तरीके से गिलास रख के काटिए कितना मस्त कटेगा और एक बाद हमारे चैनल पर नहीं है तो सबस्क्राइब और एक लैक जरूर कीजिएगा